तो आज हम बात करेंगे protection, how can protect your Excel sheet, इसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि एक एरिया आपके सामने दिख रहा है, मैं चाहता हूं कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन इस, अ, मेरे पर्टिकुलर data को चेंज ना कर सके। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सीट के ऊपर जाके राइट क्लिक, हालांकि सीट के ऊपर भी जा सकते हैं, होम के अंदर आपका ये, अ, फॉर्मेट होता है उसमें भी जा सकते हैं, रिव्यू के अंदर जो आपका प्रोटेक्ट शीट होता है यहाँ पे भी आ सकते हैं, कई सारे तरीके हैं। लेकिन जनरली हम लोग सीट पर राइट क्लिक करते हैं, प्रोटेक्ट शीट, पासवर्ड डाला, पासवर्ड को कंफर्म किया। अब एक चीज यहाँ सीखने वाली है, याद रखने वाली है, माइक्रोसॉफ्ट बोलता है कि if you lost and forget the password it can not be recovered. Okay, तो पासवर्ड हिसाब से रखिएगा, पासवर्ड भूल गए तो रिकवर नहीं होगा। हाँ, कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जो पासवर्ड रिकवर कर देते हैं, कुछ Free है कुछ पेबल है। लेकिन अगर आपने स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डाला है, जैसे कि, अ, आठ डिजिट का है, अल्फा न्यूमेरिक है, स्पेशल करेक्टर है, तो, तो जो है प्रॉब्लम होगी, राइट सर। तो मैंने पासवर्ड यहाँ डाल दिया, तो सॉरी मैंने कंफर्म पासवर्ड गलत डाल दिया, तो पासवर्ड किया कंफर्म एंड ओके।
मुझे भी हो रहा है।
तो आप यहाँ आप देखें कि आपके सामने data है, अब इसमें किसी तरह का चेंजिंग नहीं कर सकता, ना इसके ऊपर किसी तरह का फॉर्मेटिंग वगैरह और भी जो ऑप्शन है अप्लाई नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, इसको सेलेक्ट करके कॉपी करके किसी और जगह पे हम पेस्ट कर सकते हैं, राइट। अब मैं चाहता हूं कि भाई मेरा कॉपी भी डिसेबल हो जाए, कोई कॉपी ना कर सके। तो सबसे पहली बात कि कॉपी Excel का है ही नहीं, कॉपी आपका विंडो का है, यूनिवर्सल है, सब में चलता है, बट वो Windows का पार्ट है, आपके Excel का पार्ट नहीं है, तो उसको आप डिसेबल एनेबल कर नहीं सकते, राइट। तो ऐसा नहीं कि हम डिसेबल नहीं कर सकते, हम डिसेबल कर सकते हैं, तो हम दूसरे तरीके से सोचेंगे। कॉपी करने के लिए क्या जरूरत पड़ता है, जिस किसके बगैर कॉपी नहीं हो सकती है, ये सोचना है।
Control C, right click copy.
नहीं, वो तो कॉपी करने का तरीका हुआ ना, कॉपी उस कंट्रोल सी को, राइट क्लिक को, हाँ, इस सबको तो डिसेबल नहीं कर सकते ना, क्योंकि वो तो Windows का पार्ट है, Excel का पार्ट तो है नहीं, मतलब कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट का पार्ट है, स्टेट गवर्नमेंट का पार्ट नहीं है, राइट।
अच्छा, सेलेक्ट, सेलेक्ट नहीं कर, सेलेक्ट नहीं कर सकते, जो सेलेक्ट नहीं कर सकते फिर कॉपी भी नहीं हो सकता। हम्म,
तो सिलेक्शन, जी हाँ, जब तक हम data को सिलेक्ट नहीं करेंगे तब तक अगर कॉपी एक सेल पे चल भी रहा है तो क्या फर्क पड़ता है, क्या सर?
हम्म, जी बिल्कुल।
तो कैसे करें? देखिए जब हम प्रोटेक्ट करते हैं तो प्रोटेक्ट शीट में, प्रोटेक्ट सेल में यहाँ देखिए एक तो हो गया कि आपके सामने प्रोटेक्शन का डाल दीजिए, पासवर्ड डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ देखिए allow all user of this worksheet to, मतलब इस सारे फीचर्स हम अलाउ कर सकते हैं यूजर को पासवर्ड डालने के बाद। जैसे कि हमने फॉर्मेट सेल ले लिया, राइट। अब मैं अगर पासवर्ड डाल के ओके कर दूं तो अब मैं चेंज तो नहीं कर सकता, but we do the formatting, यहां से हम फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं, राइट सर।
हम्म।
तो आप जब पासवर्ड अप्लाई करते हैं तो आ, क्या करते हैं, हम अलाउ कर देते हैं कि पिवट लगा ले या फिल्टर लगा ले या शॉर्ट कर ले, मोस्टली यही करते हैं। अब एडिट रो और डिलीट कॉलम तो नहीं करेंगे तो data फिर फॉर्मेटिंग, अगर हम डिलीट कॉलम दे दिए तो data प्रोटेक्ट करने का फीचर क्या हुआ, तो डिलीट कर देगा। तो हम शॉर्ट देते हैं, फिल्टर्स देते हैं या पिवट टेबल देते हैं। और हाँ, ऑब्जेक्ट जैसे कुछ ग्राफिक्स वगैरह है, बटन वगैरह बनाया हुआ है तो उस बटन वगैरह का पार्ट यहाँ से दे देते हैं। देखिए यहाँ देखिए डिफॉल्ट होता है select lock cell and select unlocked cell. अब लॉक्ड अनलॉक्ड क्या होता है अभी हम थोड़ी देर में पढ़ेंगे, फिलहाल इसको भूल जाइए। फिलहाल हम समझते हैं कि ये जो है सिलेक्शन करने का परमिशन है, ठीक है। तो हमने इन दोनों परमिशंस को हटा दिया।
ओके।
अब पासवर्ड डाला एंड ओके किया। अब देखिए कहीं क्लिक ही नहीं कर पा रहा हूँ, दिख रहा है सर, कर्सर गायब। तो जाहिर सी बात है अगर मैं क्लिक नहीं किया तो कॉपी नहीं होगी। उसके बाद हम अगली सीट में आते हैं यहाँ पे। अब यहाँ मेरा एक पर्टिकुलर एरिया है, मैं चाहता हूँ इस एरिया को प्रोटेक्शन से बाहर करना, मतलब पासवर्ड डालने के बाद बाकी एरियो पे मैं किसी तरह का चेंजिंग ना कर पाऊँ, टाइपिंग ना कर पाऊँ, लेकिन इसमें हम टाइप कर पाए। तो हमने राइट क्लिक करेंगे सीट पे, प्रोटेक्ट शीट पे जाएंगे। तो यहाँ देखिए क्लियरली मेंशन है कि protect worksheet and content of locked sheet, और यहाँ भी लॉक्ड अनलॉक का जिक्र हुआ है। तो लॉक्ड अनलॉक क्या है? देखिए हर सेल को जब राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल के प्रोटेक्शन मतलब कि प्रॉपर्टी के प्रोटेक्शन में जाते हैं तो यहाँ लॉक्ड पे क्लिक है। इसका मतलब है कि ये प्रोटेक्शन को सपोर्ट कर रहा है, ठीक है, प्रोटेक्शन को सपोर्ट कर रहा है।
अगर अनचेक कर दें तो वो अनलॉक्ड हो जाए, मतलब उस पर पासवर्ड अप्लीकेबल नहीं हो। तो हमने इस एरिया को सिलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, फॉर्मेट सेल पे गए और इसको यहाँ से अनलॉक कर दिया एंड ओके। अब मैं अगर सीट के राइट क्लिक किया, प्रोटेक्ट पे गया और यहाँ पासवर्ड डाला, पासवर्ड को कंफर्म किया। अब देखेंगे कि मैं यहाँ कुछ टाइपिंग नहीं कर सकता, लेकिन इस येलो सेल पे हम टाइपिंग कर सकते हैं। ठीक है सर।
हम्म।
ओके।
अब इसी का उल्टा करना चाहे तो इसका उल्टा मतलब मैं चाहता हूं कि पूरा का पूरा सीट हमारा अनप्रोटेक्ट हो, but a red area protect हो, राइट। तो हमने पूरी की पूरी सीट को सिलेक्ट किया, क्योंकि हम जानते हैं कि बाय डिफॉल्ट पूरी की पूरी सीट ऑलरेडी लॉक्ड होती है। तो हमने इस पर राइट क्लिक किया, फॉर्मेट सेल पे गए और यहाँ लॉक्ड को अनचेक कर दिया। मतलब अब पूरी शीट जो है अनलॉक्ड हो गई है, पासवर्ड डालने पे कहीं भी टाइप कर सकते हैं इस रेड एरिया में भी। बस इस रेड एरिया में हमें टाइप नहीं करना है। तो हम राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल पे जाएंगे और इसको लॉक्ड पे क्लिक कर देंगे। फिर हम राइट क्लिक करके प्रोटेक्ट शीट, पासवर्ड डालना जरूरी है, पासवर्ड डाल के हम ओके करते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे कि हम टाइप कर पा रहे हैं, बस इस येलो एरिया, रेड एरिया में जो है हम टाइप नहीं कर पा रहे हैं। अब क्वेश्चन आता है कि इसका यूज क्या है, क्योंकि ये जो चीजें मैंने बताया है तो कोई भी बता देगा, गूगल ही बता देगा, इसका यूज क्या है। चलिए एक एग्जांपल, एक दो एग्जांपल हम आपको देते हैं। यहाँ है, मैं एक छोटा सा एक data एंट्री शीट बना रहा हूँ। जैसे क्वांटिटी है, एमआरपी है, यहाँ पे अमाउंट हो जाएगा, यहाँ पे कमीशन हो जाएगा, यहाँ पे जीएसटी हो जाएगा और यहाँ पे टोटल हो जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ जोन, डेट एंड टाइम हो जाएगा, डेट एंड टाइम, जोन, इस तरह की एंट्री करनी है। तो क्या है कि मेरा amount calculated from multiply by quantity and MRP से है, यहाँ से हम इसको कैलकुलेट कर देते हैं।
और उसके बाद कमीशंस भी अमाउंट का टू परसेंट है, जीएसटी अमाउंट का अठारह परसेंट है, उसके बाद यहाँ टोटल आ गया। अब ये एरिया हमारा कैलकुलेटेड हो गया। क्या हो गया? कैलकुलेटेड हो गया। अब मैं इस पे data एंट्री कर रहा हूँ, देखिए क्या प्रॉब्लम होती है। मैंने नेम यहाँ पूजा डाला, क्वांटिटी में हमने अपने यहाँ पे क्वांटिटी डाला और यहाँ पे एमआरपी डाला, और जैसे ही मैं यहाँ से टाइप किया तो आप देख पा रहे हैं कि ये जो हमारा data है ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, तो हमें डेट एंड टाइम डालने के लिए चार सेल मतलब कि चार सेकेंड वेस्ट करना पड़ रहा है हर एक एंट्री पे। क्या? ठीक है, तो मैं चाहता हूं कि ये तो ऑलरेडी मेरा कैलकुलेटेड है, है ना सर, कैलकुलेटेड। तो मैं चाह कर्सर में ले आया, तो मैं चाहता हूँ कि यहां से सीधे जंप करके यहां आए, समझे? तो मैं पूरी की पूरी सीट को सिलेक्ट करके फॉर्मेट सेल में इसको अनलॉक कर दिया ताकि इस पर data एंट्री हो सके।
हम्म
लेकिन मैं data एंट्री नहीं करना चाहता हूं इन चार सीट पे, क्योंकि ऑलरेडी हमारा कैलकुलेटेड है, राइट।
हम्म
तो फॉर्मेट सेल पे गया और इस पे लॉक लगा दिया ताकि कोई टाइप ना हो। अब मैं राइट क्लिक कर प्रोटेक्ट शीट और यहाँ अपना पासवर्ड दे दिया। लेकिन पासवर्ड देते समय एक छोटा सा चीज हमने नहीं किया, सिलेक्ट लॉक्ड सेल हटा दिया, सिर्फ अनलॉक सेल। हमने बोला कि जो हमारा डी ई एफ जी मतलब कि amount, commission, GST and total, इनके अलावा सब में टाइप हो, इसलिए हमने सिलेक्ट लॉक सेल हटा दिया और सिलेक्शन भी हटा दिया इसमें। और फिर पासवर्ड को हम यहाँ से करते हैं ओके, और यहाँ पासवर्ड अप्लाई करते हैं। अब क्या होगा कि देख पा रहे हैं इस पर हम क्लिक ही नहीं कर पा रहे। अब चलिए हम data एंट्री करते हैं। हमने यहाँ पे ओम डाला 78, 65, और जैसे ही टैब प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे कि डेट यहाँ आ जाएगा। आ गया डेट।
एक ही टैब में चला गया डेट के लिए। मैं कर्सर में यहाँ से आधे, मैंने यहाँ से सीधे जंप करके यहाँ पहुंच गया, एक सेकेंड, हमारा तीन सेकेंड बच गया। और इसमें डेट टाइप करेंगे, यहाँ टाइम टाइप करेंगे, ठीक है सर, समझ में आया?
ओके।
Yeah.
अब चलिए एक और एग्जांपल देते हैं जो आपको बनाना है। जैसे मान लीजिए कोई फॉर्म वगैरह हम बनाते हैं ना, होता है ना फॉर्म वगैरह, जैसे मैं रोल यहाँ हो गया, यहाँ मार्क्स हो गया, ऐसे मान लीजिए कि फॉर्म बना हुआ है और फॉर्म में क्या होता है कि जहाँ जहाँ जरूरत होती है वहाँ वहाँ हम चीज़ें फिल करते हैं ना, क्या सर? तो मैं चाहता हूँ कि मेरे मान लीजिए कि फॉर्म का ही पार्ट है, ऐसे हो, हो सकता है बहुत बड़ा फॉर्म है, लेकिन छोट मान लीजिए कि फॉर्म का ही पार्ट है।
Yeah.
यहाँ पे मैं जब एंटर प्रेस करूँ तो कर्सर जंप करके, अभी क्या होता है नीचे आता है ना, तो जंप करके अगले एंटर सेल में जाए जहाँ पे data एंट्री करनी है, फिर वहां से यहाँ जाए। मतलब मैं बाकी से मार्क्स हो गया और बाकी जो मैसेज वगैरह होते हैं उस पर कर्सर ना रखो। जैसे इंटरनेट वगैरह में होता है ना सर कि एक इनपुट बॉक्स से जंप करते दूसरे इनपुट में चला जाता है, टैब मारते हैं या एंटर मारते हैं। तो सेम हम कंट्रोल को होल्ड करेंगे और इन तीनों को सेलेक्ट करेंगे, फिर राइट क्लिक पेस्ट स्पेस, सॉरी माफ कीजिए फॉर्मेट से माफ पेस्ट फिर क्यों जा रहा हूँ मैं, यहाँ से लॉक्ड हटा दिया और फिर राइट क्लिक प्रोटेक्ट सीट और यहाँ सेलेक्ट अनलॉक को हटा के एंड पासवर्ड डाल के ओके कर दिया। अब देखिए कर्सर मारते हैं, यहाँ देखिए आ रहा है कर्सर को एंटर मारते हैं, कर्सर कहाँ जा रहा है, तो इसका यूज करते हैं। समझ में आया आप लोगों को?
Yeah. Mm-hmm.
अब बात करते हैं कि एक ही सीट पे दो डिफरेंट डिफरेंट पासवर्ड कैसे नहीं, उससे पहले एक चीज और भी है, फॉर्मूला को हाइड करना। जैसे आप देख पा रहे हैं कि हमने जो ए, चौथे नंबर सीट पे जो एग्जांपल दिया था आपको, उसमें क्या था कि हम फॉर्मूला नहीं देख पा रहे हैं, नहीं देख पा रहे क्या कैलकुलेशन कितना परसेंट कमीशन कितना जीएसटी लगा नहीं पता चल रहा है,
Mm-hmm.
क्योंकि उस पर कर्सर जा ही नहीं रहा तो पता कहाँ चले।
नहीं।
लेकिन मैं चाहता हूँ कर्सर जाए फिर भी पता ना चले, मैं फॉर्मूला को हिडन करना चाहता हूँ। जैसे मान लीजिए एक छोटा सा एग्जाम्पल, कोई बड़ी टॉपिक नहीं है, यहाँ पे मान लीजिए सम कर दिया, तो ये सम का फॉर्मूला है, जैसे यहाँ पे एट्टी फाइव सब दिख रहा है ऊपर ना, यहाँ पे दिख रहा है,
Yeah.
लेकिन जैसे ही फॉर्मूले वाले पार्ट में जाएगा वो ना यहाँ से ब्लैंक हो जाएगा।
तो हम उस पर जगह पे जाएंगे, फॉर्मेट सेल पे जाएंगे, जहां लॉक्ड करते थे उसी के नीचे हिडन है, हिडन पे क्लिक कर दीजिए, देन ओके, राइट क्लिक, और यहाँ आता है प्रोटेक्ट शीट, ठीक है, पासवर्ड डाल दीजिए एंड ओके कर दीजिए, गायब हो गया।
ओके। हम्म
यहाँ दिख रहा है जैसे ही थ्री नाइन नाइन पे जा रहा है गायब हो जा रहा है। अब जो है अगला एग्जाम्पल की तरफ हम बढ़ते हैं, जो कि है एक सिलेक्टेड एरिया, एक सीट में सिलेक्टेड एरिया में पासवर्ड डालना। मतलब कि मैं, मेरे पास एक ही सीट पे दो लोग काम करते हैं, मैंने चाहता हूं कि दोनों के data आपस में चेंज हो। इसका यूज मैं कॉल सेंटर में करता था। तो कॉल सेंटर में एक ही फाइल पे दो टीम काम करती थी, एक टेलीकॉलिंग टीम और दूसरा कलेक्शन टीम। मैं टेलीकॉलिंग टीम जो थी वो कस्टमर से बात करती थी कि भैया पैसा कब दे रहे हैं आप, तो कस्टमर कहता था कि कल आके ले जाओ। और फिर टेलीकॉलिंग फील्ड टीम क्या करती थी, पैसा वसूल के स्टेटस अपडेट करती थी कि हमने बाय कर लिया। तो प्रॉब्लम क्या होता था कि फील्ड टीम को कभी-कभी उस एरिया में ज-, आ, इस उस पर्टिकुलर एरिया में कोई फील्ड एग्जीक्यूटिव नहीं होता था खाली, तो क्या करते थे कि वो कस्टमर से बात करके, अ, पेमेंट डेट चेंज करवा देते थे, जिस कारण से, अ, जो टेलीकॉलिंग का ये होता था रिपोर्ट होती थी और जो फील्ड का रिपोर्ट होता था वो मिसमैच होने लगता था, क्योंकि टेलीकॉलिंग टीम ने रिपोर्ट बना के भेज दिया कि हमने आज जो है सौ लोगों से बात की, सौ लोग कल पैसा देंगे। और टेलीकॉलिंग कलेक्शन टीम बोलती थी कि मुझे न-, नब्बे लोगों से, नब्बे लोगों का data मिला था, हमने उसमें से एट्टी फाइव का पैसा उठा लिया, फाइव लोगों ने विजिट नहीं, रिस्पॉन्स नहीं किया। अब ये गड़बड़ हो जाती थी कि सौ और नब्बे क्या सर,
हम्म।
तो दस का दस का डेट, डेट, डेट चेंज होता था कि हाँ वो ये कल देगा या परसों देगा।
हम्म।
तो उस केस में हमने किया कि दो, एक ही सीट को दो अलग-अलग पासवर्ड से लॉक कर दिया और एक पासवर्ड हमने दे दी कलेक्शन टीम को। जैसे मान लीजिए कि ये कॉलिंग टीम हमारी ए हो गई और दूसरा पासवर्ड हमने दे दिया बी टीम को, जो कि मान लीजिए फील्ड टीम हो गई। तो हम इसके लिए रिव्यू के अंदर जाएंगे। रिव्यू के अंदर आपको दिखेगा अलाउड, अलाउ एडिट रेंज, दिख रहा है अलाउ एडिट रेंज। तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं, पहले एक एरिया को अलाउ एडिट रेंज पे जाते हैं, न्यू पे जाते हैं और यहाँ हम पासवर्ड डाल दिए, एक डिफरेंट पासवर्ड, पासवर्ड कंफर्म किए एंड ओके। फिर वापस न्यू पे क्लिक किए और यहाँ पे आके हम दूसरे data को सेलेक्ट करें, ठीक है।
और फिर यहाँ पे दूसरे का अलग पासवर्ड दे दिया। अब दो अलग अलग पासवर्ड हम डाल चुके हैं, लेकिन अभी भी तो टक हो रहा है। देखिए ये एप्लीकेबल तब होगा जब प्रोटेक्ट शीट हो, तो प्रोटेक्ट शीट कीजिए, पासवर्ड डालिए एंड ओके कीजिए। अब होगा कि जैसे मैं यहाँ टाइप करने जाऊंगा मुझसे पूछेगा पासवर्ड। मैं यहाँ पे वन का पासवर्ड, मैंने ए का पासवर्ड डाल दिया हमने पहले वाले का, तो यहाँ हम टाइप कर सकते हैं। कब तक? जब तक कि मेरी ये फाइल रीओपन नहीं हो जाती, दोबारा से ओपन नहीं हो जाती है। और जैसे ही दोबारा से ओपन इस फाइल को होगी तो आपका अगेन पासवर्ड मांगेगा, ठीक है।
ओके।
और इस पे जैसे ही आएंगे, देखिए अगेन पासवर्ड मांग रहा है, तो अगर इसका पासवर्ड मुझे पता है तो ही डाल पाऊंगा, नहीं पता है तो नहीं डाल पाऊंगा ना सर। तो दो, दो से ज्यादा पासवर्ड आप लगा सकते हो, ठीक है सर,
हम्म।
ओके।
क्लियर है। लेकिन अभी भी मेरा सीट सिक्योर नहीं है, अभी मेरा सीट जो है वो सिक्योर
Yup.
ठीक हाँ।
नहीं है। ऐसे नहीं सिक्योर है कि मैं किसी भी सीट को राइट क्लिक करके डिलीट कर सकता हूं, ठीक है। तो सीट को सिलेक्ट करने के लिए ये आपका प्रोटेक्ट वर्कबुक आता है, इस पे क्लिक कीजिए, पासवर्ड डालिए एंड पासवर्ड को कंफर्म कीजिए एंड ओके कीजिए।
Right.
आप देखेंगे कि अब सीट के ऊपर सारे फीचर्स आपके डिसेबल हो गए, हो गए ना। आप नया सीट इंसर्ट कर सकते हैं, ना डिलीट कर सकते हैं, ना रिनेम कर सकते हैं, ना मूव एंड कॉपी कर सकते हैं।
हम्म।
सीट आपका पूरी तरह से डिलीट हो गया। ये सब क्लियर है।
Yup.
लेकिन अभी भी आपका data सिक्योर नहीं है, क्योंकि data अभी भी देखा जा सकता है, क्योंकि फाइल अभी भी ओपन हो सकती है।
Open है।
मैं चाहता हूं कि फाइल ओपन करते समय ही पासवर्ड पूछा जाए, तो उसके दो तरीके हैं। अगर फाइल आपको जस्ट अभी क्रिएट किया है और उसको सेव करते जा रहे हैं किसी पर्टिकुलर नाम से, होता है सेव करते हैं, सेव एज सेव करते हैं, तो वही में टूल्स, नीचे टूल्स दिखेगा।
हम्म।
अब टूल्स नीचे भी हो सकता है और ऊपर भी हो सकता है, वो अलग-अलग Windows के हिसाब से होता है। जैसे 2008 वगैरह में विंडो 8 या फिर विंडो 7 वगैरह में ऊपर होता है। तो टूल्स में जाके आपको दिखेगा जनरल ऑप्शन, इस जनरल ऑप्शन पे आइए और password to open and password to modify डाल दीजिए।
ठीक है, दो अलग अलग पासवर्ड, एक पासवर्ड से आपका फाइल ओपन होगा और दूसरे पासवर्ड से मॉडिफाई होगा। अगर मान लीजिए आपके पास ओपन पासवर्ड नहीं है तो आप फाइल को खोल ही नहीं सकते, फिर मॉडिफाई पासवर्ड आपके लिए कुछ भी काम नहीं करेगा। पर आपके पास आपके पास ओपन पासवर्ड है, मॉडिफाई पासवर्ड नहीं है, तो अगर आपने क्लिक कर दिया रीड ओनली रिकमेंड में तो आप फाइल को रीड ओनली में ओपन कर सकते हैं। तो रीड ओनली में ओपन करने से क्या होगा कि आप फाइल के सारा data को देख सकते हैं, कॉपी पेस्ट जो भी है करना वो कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं, बट आप जो भी काम करेंगे वो सेव नहीं होगा। हाँ, सेव एज होगा बट सेव नहीं होगा, मतलब आपका जो फाइल है वो किसी तरह से चेंज नहीं होगा। जनरली ये काम हम लोग डंप data पे करते हैं। जो हमारे पास डंप data होता है ना, तो उस data को चेंज नहीं करना होता था ना सर, बट उस data से हम लोग रिपोर्ट्स वगैरह बनाते हैं, तो हम लोग इस तरह की पासवर्ड डाल देते थे, password to open, password to modify.
हम्म।
Modify password उसी के पास होता था जो data हैंडल करता था और जो उस data से रिपोर्टिंग वगैरह काम करता था, उसके बाद जस्ट ओपन पासवर्ड होता था, मॉडिफाई पासवर्ड नहीं होता था, वो उस फाइल को रीड ओनली में ओपन करता था। ठीक है, पर प्रॉब्लम ये है कि फाइल को मुझे सेव एज करना पड़ता है ना इसके लिए।
हम्म।
तो सेव एज तो हम नई फाइल को करेंगे, अगर हमने पुरानी data को सेव एज किया तो बहुत प्रॉब्लम क्या होगा कि एक नई फाइल बनाए और वो नई फाइल जो है वो आपका बहुत सारे लिंक जो होंगे वो आपके फाइल से, वो दिक्कत हो जाएगी। तो इन शॉर्ट मैं कहना चाह रहा हूँ कि मैं किसी भी तरह के फाइल को चेंज नहीं करना चाहता, मेरा जो फाइल है उसी में लॉक लग जाए। तो फाइल मेनू बार के अंदर इन्फो में जाते हैं, तो यहाँ प्रोटेक्ट, कौन कौन सीट आपका प्रोटेक्ट है वो आपके यहाँ दिख रहा है। जब इसके ड्रॉप डाउन करेंगे तो यहाँ दिखेगा इनक्रिप्ट विथ पासवर्ड, दिख रहा है second option encrypt with password. इस पे क्लिक करते ही आप अपना पासवर्ड डाल सकते हैं, लेकिन इसमें जस्ट ओपन पासवर्ड डाल सकते हैं, ओपन फाइल बिना पासवर्ड के ओपन ही नहीं होगी, राइट सर।
पासवर्ड।
हम्म।
तो यहाँ पे आपका प्रोटेक्शन मेथड का टॉपिक होता है खत्म। अब आपको क्या करना है, आपका क्योंकि टॉपिक मैंने खत्म की है, आपने नहीं खत्म की है, तो आपको क्या करना है, आपको जाना है गूगल पे, ठीक है।
तो गूगल में आपको सर्च करना है फॉर्म। क्या सर्च करना है? फॉर्म। फॉर्म सर्च करने के बाद इसकी इमेज सेक्शन में आ जाइएगा। अब यहाँ से कोई एक फॉर्म लीजिए जो आप बना सकते हैं। फॉर्म अट्रैक्टिव होना चाहिए, ठीक है। और उस फॉर्म पे आप प्रोटेक्शन अप्लाई कीजिए कि मेरा कर्सर वहीं वहीं जाए जहाँ जहाँ मैं टाइप करना चाहूँ, फालतू जगहों पे ना जाए। समझ गए? जैसे मान लीजिए ये फॉर्म बना लिया आपने, तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम में जैसी टाइप करूँगा लास्ट पे जाएगा, फिर जैसी टाइप करूँगा डिपार्टमेंट में आएगा, यहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है।
ओके।
ये डिजाइन कीजिए अभी और मुझे दीजिए। और आ, रुद्रेश साहू जी, आपने इस क्लास की रिकॉर्डिंग नहीं की है, ऐसा लग रहा है आपने मोबाइल फोन से ज्वाइन किया, राइट? तो रिकॉ हाँ, रिकॉर्डिंग मैं थोड़ी देर में आपको भेज देता हूँ।
हाँ सर मैंने वो टैबलेट से ज्वाइन किया।
कल की टॉपिक हमारा data handling से शुरू होगा, इसमें हम sorting, filter, moving, fill, flash fill वगैरह चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि data handling के बाद ही हम data एनालिसिस पे जा पाएँगे ना, तो फिर इसके बाद पिवट शुरू होगा, ठीक है।
जी जी। जी जी। ठीक। ठीक है सर।
चलिए मिलते हैं कल।